जादुई आम का पेड़।
एक छोटा सा गाँव था जिसका नाम Sankri था, जो चारों ओर से हरा भरा था। उस गाँव में दो सबसे अच्छे दोस्त रहते थे, Ramesh और Arjun। गाँव के बीच में एक प्राचीन आम का पेड़ था। यह कोई साधारण आम का पेड़ नहीं था, बल्कि एक जादुई पेड़ था। हर साल पेड़ पर एक सुनहरा आम फलता और जो कोई भी इस आम को खाता, उसकी एक इच्छा पूरी होती। एक दिन जैसे ही सुनहरा आम पका, गाँव के प्रधान जी ने एक प्रतियोगिता की घोषणा की। इस साल आम उस बच्चे को मिलेगा जो साबित कर सकता है कि वे ईमानदारी को सबसे अधिक महत्व देते हैं। Ramesh, Arjun और सभी बच्चे बहुत खुश हो गए क्योंकि बचपन से ही वे सुनहरे आम की इच्छाओं के बारे में बहुत सी कहानियां सुने थे और वे भी इसका स्वाद चखना चाहते थे। Ramesh एक प्रतिभाशाली लड़का था जो अक्सर अपने पिता की किराने की दुकान में मदद करता था। एक दिन मीनाक्षी नाम की एक बुढ़िया कुछ अनाज खरीदने आई। पैसे गिनते समय वह गलती से सौ रुपए का नोट छोड़ गई। Ramesh ने इसे देखा, लेकिन पैसे जेब में डालने के बजाय वो उसे वापस करने के लिए उसके पीछे भागा। मीनाक्षी ने उसे आशीर्वाद दिया और कहा, तुम्हारी ईमानदारी तुम्हें बहुत आगे तक ले जाएगी, मेरे बच्चे। दूसरी ओर Arjun को एक अलग परीक्षा का सामना करना पड़ा। उसकी दादी माँ ने उसे सब्जी खरीदने के लिए पैसे दिए थे। जब सब्जी वाले ने गलती से उसे ज़्यादा पैसे दे दिए, तो एक पल की झिझक के बाद Arjun ने फौरन पैसे वापस कर दिए। Arjun की ईमानदारी से आश्चर्यचकित विक्रेता ने मुस्कुराते हुए कहा, आपने जो किया वो बहुत से लोगों ने नहीं करते हैं। आपका हृदय शुद्ध है। प्रतियोगिता के दिन बच्चों ने अपने ईमानदार कार्यों का प्रदर्शन करते हुए अपनी कहानियां सुनाई। जब Ramesh और Arjun की बारी आई, तो उन्होंने अपनी कहानियां सुनाई और पूरा गाँव उनकी ईमानदारी के कार्यों से प्रभावित हुआ। प्रधान जी दुविधा पड़ गए। दोनों लड़कों ने गजब की ईमानदारी दिखाई थी। उन्होंने एक पल के लिए सोचा और फिर घोषणा की, Ramesh और Arjun दोनों ने दिखाया है कि वे छोटी चीज़ों में ईमानदारी को महत्व देते हैं, जिसका अर्थ है कि वे बड़ी चीज़ों में भी ईमानदार होंगे। इसलिए वे दोनों ही सुनहरे आम खाएँगे। जैसे ही दोनों लड़कों ने आम खाया, उन्होंने अपनी आँखें बंद कर लीं और अपनी इच्छाएँ व्यक्त की। Ramesh ने सबसे पहले कहा, मैं कामना करता हूँ कि हमारा गाँव हमेशा समृद्ध और खुशहाल रहे। Arjun मुस्कुराए और मैंने Ramesh और उनके परिवार की भलाई और खुशी की कामना की। सारा गाँव खुशी से झूम उठा। दोनों लड़कों ने न केवल ईमानदारी दिखाई, बल्कि अपने समुदाय और दोस्तों के प्रति निस्वार्थता और प्यार भी दिखाया। आम का पेड़ उस रात चमक रहा था। उसका जादू पहले से कहीं अधिक मजबूत हो गया था, क्योंकि उसने सच्ची ईमानदारी और निस्वार्थता देखी थी।
बच्चों, इस कहानी से हमने ये सीखा कि ईमानदारी का मतलब सिर्फ सच बोलना नहीं है, यह स्वयं, दूसरों और अपने मूल्यों के प्रति सच्चा होने के बारे में भी है।
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि आपको कैसा लगा। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो ऐसी अनोखी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। देखने के लिए धन्यवाद।